हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे online agriculture e learning platform पे। तो जैसा कि हम लोग हमारी पिछली कुछ क्लासेस के अंदर क्वेश्चन पेपर कर रहे थे IBPS AFO 2019 का, उन्हीं क्लासेस को आगे करते हुए आज हम लोग हमारे IBPS AFO 2016 के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करेंगे। लेकिन उससे पहले आप लोगों के लिए एक इन्फॉर्मेशन, हम लोग आप लोगों के लिए न्यू बैचेस लेके आ रहे हैं, जो कि आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा कि 25 अप्रैल से न्यू बैचेस हमारे स्टार्ट हो रहे हैं। और इसके लिए आपको डेमो क्लासेस हमारी 5 तारीख से 17 तारीख तक जो है, 5 तारीख से स्टार्ट हुई थी, जो 17 तक चलेगी, 17 अप्रैल तक चलेगी। और कहाँ चलेगी, यूट्यूब पे आप इन डेमो क्लासेस को देख सकते हैं। इसी के साथ साथ जूम ऐप पे आपको ये डेमो क्लास जो है वो 18 अप्रैल से 24 अप्रैल तक मिलेगी। इन क्लासेस के अंदर आपको बाइलिंगुअल मटेरियल, स्टडी मटेरियल जो होगा वो क्या होगा, बाइलिंगुअल होगा। और प्लस आपकी जो क्लासेस होंगी वो क्या होंगी, लाइव होंगी और दूसरा रिकॉर्डेड होंगी। तो आप लोग ज़रूर विजिट करिए हमारे यूट्यूब चैनल से और आपकी जो आगे की तैयारी है उसके लिए सही रास्ते को चुनिए और सही रास्ते पर चलिए। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारी आज की क्लास, जिसमें हम लोग देखने वाले हैं IBPS AFO का 2016 का रीजनिंग का पेपर। तो उस पेपर के अंदर जो पहला क्वेश्चन है, पिछले पेपर को जब हमने सॉल्व किया था तो पेपर को सॉल्व करने के साथ साथ हम लोगों ने क्या देखा था कि किसी भी क्वेश्चन को करने के लिए जो छोटी छोटी बातें आपको पता होनी चाहिए, जो टेक्निक्स आपको पता होनी चाहिए, हमने उन पर भी ध्यान दिया था। तो उसी तरह इस पेपर में भी हम क्या करेंगे, जैसे जैसे क्वेश्चंस को करेंगे वैसे वैसे उस चैप्टर के कंसेप्ट को भी साथ साथ क्लियर करते चलेंगे। तो यहाँ हमें जो पहला क्वेश्चन है वो कुछ दिखाई दे रहा है कोडिंग डिकोडिंग के चैप्टर से। तो कोडिंग डिकोडिंग के चैप्टर में दो या तीन तरह से आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उसमें से एक जो टाइप है आपका वो ये है। और इस टाइप के क्वेश्चन को करने के लिए आपको कॉमन फैक्टर मेथड को यूज़ करना होता है। वो कॉमन फैक्टर मेथड क्या है उसको ज़रा हम सीखते हैं। इस क्वेश्चन को सॉल्व भी करते जाते हैं और मेथड भी सीखते जाते हैं। आपको इसमें क्या कहा गया है कि निम्नलिखित जानकारी का अध्ययन करें और दिए गए प्रश्न का उत्तर दें। अब जानकारी क्या है कि एक निश्चित कूट भाषा में इंक्रीज मनी इन मार्केट को X O K I B C T O कोई कोड दिया गया है।
बिल्कुल इसी तरह वैल्यू इन मार्केट लॉस को ये कोड दिया गया है। तीसरी लाइन में कहा मेकिंग इंक्रीज लॉस नाउ, और इसको भी क्या दिया गया, एक कोड दिया गया। और लास्ट लाइन के अंदर नाउ द मार्केट डिक्रीज, और इस लाइन को भी क्या दिया गया, एक अलग से कोड दिया गया। अब इस क्वेश्चन को करने का तरीका क्या है कि आपको क्या करना है, जो भी वर्ड जिस भी लाइन के अंदर आपको कॉमन मिल रहा है उसका कोड भी क्या होगा, उसी लाइन के अंदर आपको कॉमन मिलेगा। जैसे मैंने कहा ये क्या है, हमारी फर्स्ट लाइन है, ये क्या है, हमारी फर्स्ट लाइन है, और इस फर्स्ट लाइन के अंदर हमारे पास क्या-क्या वर्ड्स दे रखे हैं, इंक्रीज दे रखा है, मनी दे रखा है, इन दे रखा है और मार्केट दे रखा है। सेकंड लाइन हमारी कौन सी है, सेकंड लाइन हमारी यहाँ से स्टार्ट हो रही है और इस सेकंड लाइन के अंदर क्या दिया हुआ है, सेकंड लाइन के अंदर वैल्यू इन मार्केट लॉस दे रखा है और उसके ये कोड दे रखे हैं। ये है हमारी तीसरी लाइन और ये है हमारी चौथी लाइन। चार सेंटेंस हमें दिए हैं और उन चारों सेंटेंसेस का हमें क्या गिवन है, कोड भी गिवन है और उन सेंटेंसेस के अंदर अलग-अलग क्या हैं, वर्ड्स हैं और उनके अलग-अलग कोड हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि क्या हमें इंक्रीज वर्ड एक ही सेंटेंस में मिल रहा है या किसी दूसरे में भी मिल रहा है। तो फर्स्ट में इंक्रीज है बट सेकंड में नहीं है, बट थर्ड में हमें क्या है, इंक्रीज वर्ड फिर से मिल रहा है, यानी कि इंक्रीज का जो कोड होगा वो हमें फर्स्ट में भी मिलेगा और थर्ड में भी मिलेगा। अब हम देखते हैं कि यहाँ पर कॉमन कोड कौन सा है। पहला यहाँ पे दिया है एक्सो, क्या इसमें एक्सो दिखाई दे रहा है? बिल्कुल दिखाई दे रहा है। ये रहा एक्सो और ये रहा एक्सओ। क्या इन दोनों सेंटेंसेस के अंदर कोई और वर्ड कॉमन है? फर्स्ट में दिया है मनी इन मार्केट, क्या इन तीनों में से कोई भी वर्ड है? बिल्कुल भी नहीं है, यानी कि फर्स्ट और थर्ड लाइन से हमें इंक्रीज का कोड मिल गया और वो क्या है, एक्सओ है। ठीक है, अगला फर्स्ट सेंटेंस में वर्ड कौन सा दिया हुआ है? अगला वर्ड दिया हुआ है मनी। क्या आपको मनी कहीं और मिल रहा है? बिल्कुल नहीं। तो यानी कि कोई कोड ऐसा होगा जो सिर्फ और सिर्फ क्या आ, कहाँ आ रहा होगा, फर्स्ट सेंटेंस के अंदर आ रहा होगा। देखते हैं यहाँ के आई गिवन है, तो के आई तो हमारा सेकंड में भी गिवन है, मतलब मनी का कोड के आई तो नहीं हो सकता। बी सी, बी सी आपको कहीं और दिखाई दे रहा है क्या?
बी सी कहीं और दिखाई दे रहा है? बिल्कुल नहीं दिखाई दे रहा। लेकिन फिर भी हम चेक करते हैं कि क्या हमें टी ओ टू कहीं दिखाई दे रहा है? बिल्कुल दिखाई दे रहा है। यानी कि मनी के लिए हमारे पास कोड कौन सा आ गया? बी सी जो हमारा कोड है वो और कहीं भी नहीं आ रहा, और मनी जो हमारा वर्ड है वो भी कहीं नहीं आ रहा। तो मतलब मनी के लिए कोड कौन सा होगा? बी सी होगा। बिल्कुल ठीक बात। तो अभी तक हमने किस किस के कोड फाइंड किए? एक तो इंक्रीज का कोड फाइंड किया, इंक्रीज के लिए कोड क्या था? एक्सो था। आपको पेपर में लिखना नहीं है कहीं भी, सिर्फ और सिर्फ आपको समझाने के लिए मैं यहाँ पे इतना अलग से लिख रही हूँ। पेपर में आपको क्या करना है, कॉमन लेते जाना है और क्वेश्चंस को सॉल्व करते जाना है। और मनी का कोड हमारे पास कितना आया था, कौन सा आया था? तो मनी के लिए हमारे पास आया था बीसी। फिर हम आगे चलें तो हमें वर्ड दिखाई दिया कौन सा? इन दिखाई दिया। तो क्या आपको इन किसी और लाइन में दिखाई दे रहा है? बिल्कुल दिखाई दे रहा है। और इन मार्केट दोनों साथ में ही दिखाई दे रहे हैं। इन मार्केट किसमें? पहले में और दूसरे में। ये रहा इन मार्केट। तो इन दोनों का कोड भी क्या होगा? पहले और दूसरे में सेम होगा। तो यहाँ हमें क्या दिखाई दिया? के I T O. और यहाँ भी क्या दिखाई दिया? के I T O, यानी कि इन मार्केट। इन दोनों में से हमें कंफर्म नहीं है कि किसके लिए कौन सा कोड है, अभी तक कंफर्म नहीं है, आगे बाकी हम देखते हैं। तो अभी तक हमारे पास इतने कोड जो हैं वो आ चुके हैं। फिर हमने देखा कि जो हमारी सेकंड लाइन थी उसके अंदर इन मार्केट का कोड तो हम लोग ढूंढ चुके थे, वर्ड कौन से बचे? एक तो बचा हमारे पास वैल्यू और दूसरा क्या बचा? लॉस। और कोड भी हमारे पास कितने बचे? दो बचे, एक बचा डब्ल्यू ओ और दूसरा कौन सा बचा? एल ई। अब देखो वैल्यू जो वर्ड है आपके पास वो कहीं किसी इंफॉर्मेशन के अंदर, किसी सेंटेंस के अंदर नहीं आ रहा है, तो यानी कि उसका कोड भी सिर्फ और सिर्फ उसी जगह पे आ रहा होगा। तो देखते हैं डब्ल्यू ओ कहीं पे रिपीट हुआ क्या? डब्ल्यू ओ कहीं भी रिपीट नहीं हुआ। एल ई रिपीट हुआ क्या? बिल्कुल रिपीट हुआ। एल ई यहाँ रिपीट हुआ और एल ई किसके लिए आया होगा? यहाँ पर एल ई लॉस के लिए आया होगा, क्योंकि इन दोनों में क्या है, लॉस वर्ड कॉमन है। तो लॉस के लिए हमें कोड मिल गया एल ई और वैल्यू के लिए हमें कोड मिल गया डब्ल्यू ओ। अभी तक हम लोगों ने यहाँ तक किया। इसी तरह से क्या करना है आपको, बाकी वर्ड्स के भी को, जो कोड हैं वो फाइंड करने हैं और आगे आपको क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। <coughs> आगे तीसरी लाइन के अंदर अब हमारे पास फिर से दो वर्ड्स के कोड हमें मिल चुके हैं। बचा कौन सा वर्ड? एक तो हमारे पास बचा मेकिंग और दूसरा कौन सा बचा? नाउ। अब इन दोनों के लिए कोड क्या हो सकता है? या तो PU होगा या फिर NA होगा। Now word हमें कहाँ दिख रहा है? चौथी लाइन में, चौथे सेंटेंस के अंदर हमें फिर से नाउ दिख रहा है। <coughs> एक सेकेंड, थर्ड लाइन के अंदर भी नाउ है और फोर्थ लाइन के अंदर भी नाउ है। <coughs> तो यहाँ नाउ का कोड कॉमन होगा <coughs> और नाउ के लिए कोड क्या होगा? या तो PU होगा या NA होगा। अब देखते हैं PU और NA में से यहाँ हमें क्या मिल रहा है। तो यहाँ हमें क्या मिल रहा है? PU मिल रहा है, यानी कि नाउ के लिए कोड कौन सा होगा? PU होगा। और बाकी का जो बचा हुआ कोड है NA, वो किसके लिए होगा? मेकिंग के लिए होगा। और अब यहाँ कौन सी लाइनें, कौन से वर्ड जो हैं वो बचे? तो यहाँ बचा द मार्केट डिक्रीज। अब यहाँ पे भी मार्केट है, यहाँ पे भी मार्केट है। यहाँ वाला जो मार्केट है उसके लिए कोड क्या हो सकता है? या तो KI होना चाहिए या TO2 होना चाहिए। तो हमारे पास यहाँ हमें KI दिखाई दे रहा है, तो KI ही हमें यहाँ दिखाई दे रहा है। मतलब मार्केट का कोड क्या है? KI है, तो इनका कोड क्या होगा? TO2 होगा। अब चौथे सेंटेंस के अंदर हमारे पास दो वर्ड बच गए, एक तो बच गया द और दूसरा कौन सा बच गया? डिक्रीज। एक सेकेंड, एक तो कौन सा वर्ड बच गया? द बच गया, और दूसरा कौन सा बच गया? डिक्रीज बच गया। और अब देखते हैं कि इन दोनों के लिए कोड कौन से बचे हैं। एक तो बचा है BO और दूसरा बचा है CO। लेकिन ये दोनों के दोनों वर्ड हमारे और किसी सेंटेंस में नहीं आए हैं, तो हम नहीं बता सकते कि BO किसका कोड होगा और ना ही हम बता सकते कि CO किसका कोड होगा। अब इस तरह से आपको क्वेश्चन करना है, लेकिन कंप्लीट लिखना नहीं है। ये तो आपको एक बार समझाना था, इसलिए पूरा आपको करके दिखाया। आपको साथ-साथ कॉमन लेते जाना है और क्वेश्चंस को सॉल्व करते जाना है। पहले आप क्या करोगे, इंफॉर्मेशन को ध्यान से पढ़ोगे, फिर सीधा आप क्वेश्चंस पे जाओगे, यहाँ से शुरू नहीं करना है आपको। अब देखते हैं हमारा जो पहला क्वेश्चन है इस पे बेस्ड वो कौन सा है। तो आपसे पूछा गया है कि पहले क्वेश्चन के अंदर बताइए जो WO है वो है वो जो कोड है वो किस शब्द के लिए आया है।
तो हम देखते हैं कि डब्ल्यू ओ जो कोड है वो हमारा किस शब्द के लिए आया है। तो ये रहा हमारे पहले क्वेश्चन का आंसर कि जो डब्ल्यू ओ शब्द है, जो कोड है, वो किस शब्द के लिए आया है। Option number C value word के लिए आया है। अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि मेकिंग का कोड क्या होगा। मेकिंग जो वर्ड है उसके लिए कौन सा कोड है। तो ये रहा हमारे पास मेकिंग शब्द, जिसके लिए हमने कौन सा कोड निकाला था। मेकिंग के लिए हमने कोड निकाला था कौन सा, एन ए कोड निकाला था। कौन सा कोड निकाला था, एन ए कोड निकाला था मेकिंग के लिए। तो हमारे उस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, मेकिंग के लिए option number first N A code क्या होगा, सही होगा। अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा है डिक्रीज के लिए कौन सा कोड है। तो देखते हैं डिक्रीज के लिए हम लोगों ने कौन सा कोड निकाला है। ये रहा हमारे पास डिक्रीज वर्ड, लेकिन यहाँ हमें ये नहीं पता कि द के लिए कौन सा होगा, डिक्रीज के लिए कौन सा होगा। यानी कि द और डिक्रीज के लिए हमारे पास दो कोड हैं, एक बी ओ और सी ओ, लेकिन कंफर्मेशन नहीं है, श्योरिटी नहीं है कि कौन सा कोड किसके लिए है। तो हम क्या कहेंगे कि डिक्रीज के लिए या तो बी ओ होगा या फिर सी ओ होगा। ऑप्शन नंबर पाँच जो है हमारा वो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा कि या तो सी ओ या बी ओ, इधर सी ओ और B O is the right answer for this question. अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार में वो आपसे कह रहा है कि द इंक्रीज यू वैल्यू. अब आपके पास चार वर्ड दिए गए हैं और इन चारों वर्ड्स के लिए आपको क्या लाना है, कोड लेकर आना है। तो पहले ही हम लोग देखें हमारे पास जो द वर्ड हमें दिया गया है इसके लिए कोड हमारे पास श्योर नहीं है। इसका कोड या तो बी ओ होगा या फिर क्या होगा, सी ओ होगा। यानी कि हमारे ऑप्शन में क्या होना चाहिए, या तो बी ओ होना चाहिए या सी ओ होना चाहिए। अगर इन दोनों में से कोई भी वर्ड नहीं है या फिर दोनों ही वर्ड हैं तो वो हमारा ऑप्शन क्या होगा, गलत होगा। तो पहले हम चेक करें इतनी सी इंफॉर्मेशन के बेस पे। पहला ऑप्शन हम देखें तो उसने बी ओ और सी ओ दोनों ही लगा दिए। अब बी ओ और सी ओ दोनों तो हो नहीं सकते। क्यों नहीं हो सकते? क्योंकि ये दोनों कोड किसके लिए थे, ये थे हमारे दा और डिक्रीज के लिए। तो इन दोनों के दोनों कोड को हम दा के लिए तो यूज नहीं कर सकते। दा के लिए क्या होगा, दोनों में से कोई एक होगा, तो दोनों तो यूज हो नहीं सकते, यानी कि हमारा पहला ऑप्शन तो गलत हो गया।
फिर दूसरा चेक करते हैं, दूसरे में हमें ना तो बीओ दिखाई दे रहा है ना सीओ, मतलब दोनों में से कोई तो होना चाहिए था, कोई भी नहीं है, मतलब ये भी गलत हो गया। सी ऑप्शन देखें तो सी में भी हमें कोई दिखाई नहीं दे रहा, ये भी गलत, डी भी गलत, तो यानी कि हमारा आंसर क्या होगा, नन ऑफ दीज होगा। अब हम लोग क्या करते हैं, जैसे ही ऐसा क्वेश्चन आया हम लोग पूरी की पूरी लाइन का कोड बनाने लग जाते हैं, जो वर्ड्स उसने दिए हैं पहले ही उसको सेट करने लग जाते हैं। लेकिन आप लोगों को के आप लोगों के पास जब आपने क्वेश्चन सॉल्व किया है तो इतनी सी इंफॉर्मेशन आपके इतने थोड़े टाइम के लिए तो आपके दिमाग में रहती है, तो उसका यूज़ कीजिए। लास्ट क्वेश्चन के अंदर ही हमारे पास डिक्रीज से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा था, तो हमें पता था कि बीओ या सीओ में से कोई एक होगा। तो क्यों होगा, क्योंकि द भी उसके साथ था, इन दोनों में से कोई एक कोड किसके लिए है, द के लिए है। तो इस द वाले कोड से रिलेटेड हम लोग क्या कर सकते थे, इस क्वेश्चन का आंसर दे सकते थे। और इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, नन ऑफ दीज है, क्योंकि बाकी के ऑप्शंस के अंदर बीओ और सीओ से रिलेटेड हमें कोई भी श्योरिटी नहीं दी गई है। अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो कहता है कि T O N A K I B C निम्नलिखित में से किसके लिए कोड हैं। अब यहाँ जो हमारे पास हम लोगों ने अलग-अलग कोड लिखे थे उनकी हेल्प से हम लोग क्या करेंगे, इस क्वेश्चन का आंसर देंगे। उसने क्या-क्या पूछा हमसे, पहले उसने पूछा टी ओ। अब देखते हैं टी ओ किसका कोड था, यहाँ देखते हैं मार्केट के लिए के आई था, तो इनके लिए क्या बचा, टी ओ बचा। मतलब हमारे पास पहली चीज क्या आनी चाहिए कि जो हमारा आंसर होगा उस आंसर में हमारे पास इन आना चाहिए, पहली चीज। देखते हैं क्या सब में आ रहा है क्या इन। सेकंड ऑप्शन में इन नहीं आ रहा, मतलब सेकंड ऑप्शन हमारा कट गया, ठीक है। फिर उसने कहा N A K I B C, N A, N A किसके लिए है, मेकिंग के लिए है, और के आई किसके लिए है, मार्केट के लिए है। मतलब अब हमारे पास मेकिंग और मार्केट दो वर्ड होने चाहिए, जरूरी नहीं है कि साथ में ही हो, एक मार्केट होना चाहिए, एक मेकिंग होना चाहिए। मतलब अब ये तीन वर्ड आपको जिस ऑप्शन में दिखाई नहीं दे रहे वो आपका ऑप्शन क्या होगा, गलत हो जाएगा। इन वैल्यू, वैल्यू को भी छोड़ते हैं। इन मार्केट मेकिंग, <coughs> इसमें मेकिंग नहीं है, ये गलत हो गया। इसमें मेकिंग नहीं है, ये गलत हो गया। अब यहाँ क्या है, इन भी है, मार्केट भी है, मेकिंग भी है, लेकिन फिर भी हम आगे चेक करेंगे कि बीसी जो कोड है वो किसके लिए आया है, क्योंकि हमारे पास पांचवा ऑप्शन नन ऑफ दीज रहता है। तो मेकिंग <coughs> बीसी किसके लिए आया है, मनी के लिए आया है। <coughs> तो यानी कि हमारे पास जो चौथा वर्ड है वो कौन सा होना चाहिए, मनी होना चाहिए। तो हमारे पास डी जो है वो राइट आंसर है, मेकिंग मनी इन मार्केट। जरूरी नहीं है कि जैसे आपको कोड दिए गए हैं आप सेम टू सेम उसी ऑर्डर में वर्ड्स को लिखिए, ये कंपल्शन नहीं है। तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहेगा, मेकिंग मनी इन मार्केट। तो इस तरह से आपको कोडिंग डिकोडिंग के इस तरह के क्वेश्चंस को करना है, इस टाइप के क्वेश्चन को करना है। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा जो है क्वेश्चन नंबर छः, वो है इक्वालिटी इनइक्वालिटी के चैप्टर से। जैसा कि पिछली क्लास के अंदर भी मैंने आपको बताया था जब पिछला पेपर करवाया था, तो इक्वालिटी इनइक्वालिटी चैप्टर के अंदर आपको कुछ सिंबल्स के बारे में पता होना चाहिए, कुछ चिन्हों के बारे में पता होना चाहिए। जो साइंस इनमें हैं वो कौन से हैं, less than, greater than, equal to, less than equal to, greater than equal to, कुछ इस तरह से ये पांच सिंबल हैं। पूरे, पूरा का पूरा चैप्टर जो है वो इन्हीं पांच सिंबल्स पे बेस्ड है। उसके बाद दूसरी जो बात आपको ध्यान में रखनी है कि जब भी आपके पास दो या दो से ज़्यादा वेरिएबल्स के अंदर एक ही डायरेक्शन के अंदर आपको ऐसे सिंबल्स मिले तो इसका मतलब है कि जो फर्स्ट वेरिएबल है वो सेकंड वेरिएबल से क्या होगा, हमेशा हमेशा के लिए बड़ा होगा। कंडीशन क्या होनी चाहिए कि सारे के सारे सिंबल्स क्या होने चाहिए, सेम डायरेक्शन में होने चाहिए। अगर मैं यही कहूँ कि सारे के सारे जो सिंबल्स हैं वो यहाँ इस कंडीशन में हैं, तो इसका क्या मतलब है कि जो सेकंड वेरिएबल है वो फर्स्ट वेरिएबल से हर हाल में क्या होगा, बड़ा ही होगा। लेकिन अगर मैं कहूँ कि फर्स्ट वेरिएबल और उनके बीच में मैंने कुछ इस तरह से सिंबल यूज़ किए और यहाँ मैंने लगाया कि यहाँ पर सेकंड वेरिएबल है, तो इस कंडीशन में आपके क्वेश्चन का आंसर क्या रहेगा, इस कंडीशन में भी क्या रहेगा कि फर्स्ट जो आपका वेरिएबल है वो क्या है, सेकंड वेरिएबल से बड़ा ही रहेगा।
इसका जो यूज़ है, इस सिंबल का जो यूज़ है वो सिर्फ और सिर्फ कहाँ होगा, जब कभी आपको फर्स्ट वेरिएबल और सेकंड वेरिएबल के अंदर इस तरह से सिंबल्स आ जाएं, दोनों सेम सिंबल आ जाएं और डबल डबल सिंबल आ जाएं, तो इसका मतलब है कि फर्स्ट मेंबर या तो बड़ा है सेकंड वेरिएबल से या फिर क्या है, फर्स्ट वेरिएबल बराबर है सेकंड वेरिएबल के। तो कुछ इस तरह से आपको चीज़ों का ध्यान रखना है और क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। तो चलते हैं हमारे इस क्वेश्चन की ओर और, और देखते हैं कि क्या हमें ये क्वेश्चन कहने को, करने को कह रहा है। क्वेश्चन नंबर छः है, स्टेटमेंट आपको कुछ इस तरह से दी हुई है, यहाँ पे कोमा लगाया गया है, मतलब आपके पास कितनी स्टेटमेंट्स हैं, दो स्टेटमेंट्स हैं और इन दोनों स्टेटमेंट्स के अंदर आपको कुछ ना कुछ कॉमन दिखाई दे रहा होगा। और हमारे पास यहाँ पे कौन सा वर्ड कॉमन दिखाई दे रहा है, के दिखाई दे रहा है। मतलब अगर हमें फर्स्ट स्टेटमेंट से सेकंड स्टेटमेंट की तरफ जाना पड़े तो हम किसका रास्ता अपनाएंगे, कॉमन फैक्टर का रास्ता अपनाएंगे। और वो कॉमन फैक्टर यहाँ पे कौन दिखाई दे रहा है, के दिखाई दे रहा है। इस स्टेटमेंट पे बेस्ड जो उन्होंने कंक्लूजन दिए, फर्स्ट कंक्लूजन क्या कहता है कि आपको L से J की तरफ एंट्री लेनी है। देखते हैं कि L कहाँ है, ये रहा L और L से कहाँ जाना है, J जाना है। आप बिल्कुल जा सकते हैं, लेकिन उसने क्या कह दिया, J बराबर K less than equal to L। अब इस बराबर का क्या मतलब है कि मैं K की जगह पे क्या रख सकती हूँ, J रख सकती हूँ। मतलब मेरे पास जो स्टेटमेंट बनी वो क्या बनी कि J less than equal to L, मतलब कि मैं L से J जा सकती हूँ, लेकिन किस कंडीशन पर <coughs> कि इसके अंदर कोई भी <coughs> इस तरह का और अगर हमें साइन दिया होता तो। साइन हमें एक ही गिवन है, ये वाला साइन हमारे पास गिवन नहीं है, तो इसका मतलब है कि जो हमारा J है वो हर हाल में L से छोटा नहीं है, वो बराबर भी हो सकता है L के और L से छोटा भी हो सकता है। मतलब ये वाला कंक्लूजन तो हमारा क्या हो गया, गलत हो गया। सेकंड कंक्लूजन कहता है कि L और J दोनों बराबर हैं, मतलब J से L चाहे आप यहाँ से चले जाओ, L से J चाहे आप यहाँ से चले जाओ, इस कथन के अकॉर्डिंग ये हमारे पास स्टेटमेंट होनी चाहिए। लेकिन हमारी स्टेटमेंट क्या कह रही है, आप J से L जा भी सकते हो और नहीं भी जा सकते। क्यों? क्योंकि इसके अंदर ये दोनों सिंबल क्या हैं, साथ में आए हुए हैं। तो इसका मतलब ये भी हमारी स्टेटमेंट क्या हो गई, गलत हो गई। और हमारी स्टेटमेंट क्या कहती है, हमारी स्टेटमेंट हमें ये आंसर देती है, इसका मतलब है कि ये दोनों इंडिविजुअली सही नहीं हैं, अकेले अकेले सही नहीं हैं, या तो ये सही हो सकता है या ये सही हो सकता है। इसका मतलब हमारे पास ईदर और और की कंडीशन बनेगी, या तो ऑप्शन पहला सही होगा, सॉरी, या तो कंक्लूजन पहला सही होगा या फिर कंक्लूजन दूसरा सही होगा। तो यानी कि ईदर कंक्लूजन फर्स्ट और यहाँ पे नोर नहीं, यहाँ पे और आएगा, और सेकंड इज ट्रू। तो ऑप्शन नंबर तीन क्या होगा हमारे इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमें कहता है कि आपको आई से के की तरफ जाना है। कहाँ जाना है? आई से के की तरफ जाना है। तो पहली चीज हम देखते हैं कि आई से के की तरफ कौन-कौन से सिंबल्स का यूज हुआ है। ये रहा आई और ये रहा के। आई से जे जा सकते हैं, बिल्कुल जा सकते हैं, सिंगल दरवाजा लगा हुआ है और वो हमने क्रॉस कर लिया। और यहाँ बराबर का साइन है तो मैं कह सकती हूँ कि मैं जे की जगह पे क्या लिख दूँ, के लिख दूँ। तो क्या आपसे यही क्वेश्चन में पूछा गया है, यही कंक्लूजन हमें दिया गया है और यही हमें कहाँ है, स्टेटमेंट में दिया गया है। मतलब हमारा जो फर्स्ट कंक्लूजन है वो क्या है, सही है। सेकंड चेक करते हैं, क्यू से कहाँ जाना है, जे जाना है। ये रहा हमारा क्यू और ये रहा हमारा जे। देखते हैं क्या क्यू से के आ सकते हैं, बिल्कुल आ सकते हैं। और फिर हम के से जे जा सकते हैं, बिल्कुल जा सकते हैं। के से जे जाने के लिए दोनों तरफ से रास्ते खुले हैं तो हम के से जे भी जा सकते हैं। मतलब हमारा सेकंड कंक्लूजन भी क्या हुआ, राइट हुआ। तो हमारे पास ऑप्शन नंबर पाँच जो है, बोथ कंक्लूजन फर्स्ट और सेकंड इज ट्रू, पांचवा ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन में वो आपसे कहता है कि एक स्टेटमेंट है उस पे बेस्ड दो कंक्लूजन। फर्स्ट कंक्लूजन कहता है कि T बराबर है P के, T बराबर है P के। तो यानी कि अगर मैं आपसे कहूँ कि आपको इस स्टेटमेंट को और इस स्टेटमेंट को देखना है तो क्या हम इससे ये कह सकते हैं कि T और P दोनों बराबर होंगे? क्या T और P में ऐसा कोई रिलेशन हमें दिखाई दे रहा है जिससे हम लोग ये कह सकें कि T और P दोनों बराबर होंगे? अब देखिए A ग्रेटर देन T और इसी के साथ इसने क्या कहा, A बराबर M ग्रेटर देन P। दोनों में कॉमन क्या है, A कॉमन है, लेकिन हमें जाना कहाँ से कहाँ है, या तो हम T से P चले जाएं या फिर हम P से T चले जाएं, क्योंकि दोनों ही बराबर हैं।
हमने देखा कि ए कॉमन है तो हम टी से पी जाने की बात करें तो हमें टी से ए आना पड़ेगा, लेकिन गेट बंद है तो हम लोग यहाँ आ नहीं सकते। चलो पी से टी चलते हैं। पी से टी जाना है तो मुझे पी से एम आना पड़ेगा। यहाँ से भी क्या है, गेट बंद है तो हमें एंट्री नहीं मिल सकती, यानी कि फर्स्ट कंक्लूजन क्या हो गया हमारा, गलत हो गया। सेकंड कंक्लूजन आपको कहता है कि आपको ए से आर जाना है। ए कहाँ पर है, ये रहा ए या फिर ये रहा ए, और आर कहाँ पर है, आर ये रहा। आर का रिलेशन सिर्फ और सिर्फ एन से हमें रिप्रेजेंट किया गया है और एन दूसरी किसी भी स्टेटमेंट के अंदर नहीं है। तो यानी कि हम लोग ए और आर का रिलेशन नहीं बता सकते, क्योंकि इन दोनों का रिलेशन बताने के लिए हमारे पास कोई भी कॉमन रास्ता नहीं है जिससे कि हम एंट्री कर सकें। तो हमारे पास सेकंड कंक्लूजन भी क्या होगा, गलत होगा, यानी कि ना तो हमारा कंक्लूजन पहला सही है और ना ही दूसरा सही है। तो ऑप्शन नंबर डी क्या होगा हमारा, गलत, सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपसे कहता है कि m बराबर t, स्टेटमेंट को देखिए और उसके कंक्लूजन बताइए कि m बराबर t जो कंक्लूजन है क्या वो सही है। देखते हैं, m बराबर t का मतलब है एंट्री m से t की तरफ भी होनी चाहिए और t से m की तरफ भी होनी चाहिए। यहाँ देखते हैं, यहाँ उसने कहा कि m less than equal to a less than equal to s बराबर t। T से देखा जाए तो हमारी एंट्री हो रही है, लेकिन m से एंट्री नहीं हो रही है। दोनों तरफ से एंट्री होनी चाहिए। और दूसरी बात, जब कभी भी आपके पास इस तरह के सिंबल आएंगे तो इसका मतलब क्या होगा कि फर्स्ट जो मेंबर है वो हर हाल में छोटा होगा सेकंड मेंबर से, ना कि क्या होगा, बराबर होगा। मतलब पहली स्टेटमेंट, पहला कंक्लूजन तो क्या हो गया, गलत हो गया। फिर देखते हैं आर से ए जाना है, कहाँ जाना है, आर से ए जाना है। तो ये रहा हमारे पास आर, आर से ए हम क्या जा सकते हैं, बिल्कुल जा सकते हैं, दरवाजे खुले हुए पड़े हैं। तो सेकंड कंक्लूजन सही होगा। तो ऑप्शन भी कौन सा सही होगा, second option is the right option for this question.
अगला क्वेश्चन कहता है कि स्टेटमेंट है उस पर बेस्ड जो पहला कंक्लूजन है वो है कि हमें P से A की तरफ जाना है। कहाँ जाना है? P से A की तरफ जाना है। तो ये रहा P और ये रहा A, दोनों में कॉमन क्या है? Y हमें कॉमन दिखाई दे रहा है। तो क्या मैं P से B जा सकती हूँ? बिल्कुल जा सकती हूँ। और B से Y जा सकती हूँ? बिल्कुल जा सकती हूँ। क्या Y से A जा सकती हूँ? बिल्कुल जा सकती हूँ। तो इसका मतलब पहला जो हमारा ऑप्शन है, कंक्लूजन है, वो क्या हुआ? सही हुआ। फिर वो कहता है कि N से B जाना है, तो N से B जाने के लिए भी कॉमन क्या है हमारे पास? Y कॉमन है। तो N से पहले तो Y आना पड़ेगा और Y आना पॉसिबल नहीं है क्योंकि दो अपोजिट साइन हैं। जब कभी भी दो अपोजिट साइन होंगे तो वो कंक्लूजन आपका श्योर ही क्या होगा? गलत होगा, क्योंकि ना तो हम इसमें कह सकते कि वो ग्रेटर देन होंगे, ना ही हम कह सकते कि वो लेस देन होगा। यानी कि ये वाला कंक्लूजन हमारा जो दूसरा कंक्लूजन है वो क्या होगा? गलत होगा। यानी कि हमारा सही आंसर क्या रहेगा कि सिर्फ और सिर्फ कंक्लूजन एक जो है वो हमारा सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन हमारे Monday sorry day based puzzle है, जिसे हम लोग हमारी कल की क्लास में करेंगे। आज हम लोगों ने दो क्वेश्चन किए हमारे प्रीवियस ईयर पेपर के अंदर आए हुए। एक क्वेश्चन हमारा कोडिंग डिकोडिंग के चैप्टर से था और दूसरा क्वेश्चन जो हमारा था वो इक्वालिटी इनइक्वालिटी के चैप्टर से था, और उन्हीं चैप्टर से रिलेटेड हमने छोटी-छोटी टिप्स को भी नोट किया और उसके कंसेप्ट्स को भी समझा, जिससे कि हमारे क्वेश्चंस क्या हैं, जल्दी सॉल्व हो सकते हैं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।